राजकारान मतक्रों ढुलतो नभी से महत्त हैं वालची में आपने दिल के अंतर तवत हो तहीं और यह लेखते थे आप वह कौन बैठाय था हैं ते सात्में सभीधान के नाकानुन के दायरे में जंतर मंतर के बंदर यह तो हमारे एक आमरे नूप पजिशन रहेंगा तमाम अरंगाबाद की जंतर यहने तक्रीबने बेरे साथ पे 10-15 लोग मेरे साथ पर होपर रहने वाले हैं नासिर शिद्धी की साथ वहाँ पे जो है तो एक निविलन देने को लिया आए थे और देखा नहीं होँ पे रहेंगी नभी पास अल्लाह अले सल्लाह के अंदर जो गुस्ता की हुई उसका एक बिल लाया जाए अभी जो है रामगीरी महराज को जो है पोलिश परशाशन में जो है आरेस नहीं किये आप हम हम लोगों जो है बहुत बड़ी तैयारी करने के ऊपर जा रह बुस्ता हपते में मैं तकरिबन नौ तिन उपशन को बैटा था जैसे के रामगीरी महराज जो हमारे नभी पास अल्लाह के बारे में जो अन्शक याने घलत अलफाज इसने जो पके थे तो उस बन्याद पर जहें तो मैं वहाँ पर बैटा था तो सरकार के तरफ से हमको स्र में एक कर है कर सकते हमको चाहिए हивается में सहरे को वेक्षान लली है हमको वक्त चाहिए तरह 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 की बाते मारी जंता अमारे समर्तर में आई एस अम्मारी जो हमारी जो मांग है गया मारी मांगिरी पूरी नहीं हो रही तमामसे occupied हंदूस्तान अंडर ऐसे राज के लोक ति तो हर जाने इराच के पक्षे लोग जो फार्फ गयर रहे हों तो बुनिया देन्द längएं के इंदो हमारा जो है जनत्रमणतरक WHY गटिंस मुझ अबाद के बाद ऐसंति का इलान है जाए गाज़ और पूरे डाकुमेंट के साथ में 44 sunrise ж brown या पांग्नी महराज और हो या पांग्हे राच्ट के लोग हो ताकि यसोग बारे में कोई गलत अल्फास ना बूल सके यह कानून को लेकर योग तो हम यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आज उनके उपर जो तो पलतकार जैसे जो धरकत हो रही है और सरकार जो है तो इसके अंदर एक्षन में नहीं आती है किया मस्तला है आज देख लो बनीसों सहता लिए अजाज हिंदुस्तान से पहले जो तो हमारी बेटिया हमारी माँ बैट सुरक्षित यह के आजके सरकार के अंदर हमारे बैटी को पर इतना थो रहा है। कितनी शरम की वात है चार साल की बच्ची के अपर यान था शाल की ने के तो साच साल की याने बड़ी-एओरत के अपर भी जो पलतकार होता है, और सरकार हरकत में नहीं आती है, सरकार नजर अंदास करती है, सरकार होर बलतकारी को सबट करती है, आज मनीपुर के अंदर हला देख लो आप, मनीपुर का एक जाइजा लो, तो आज देख लो हिंदुस्तान के लोगों, मनीपुर का जाइजा लो, आपने आपको सोचो, आख यहां से नंगन घुमाया जाता है और राज के पक्षिन लोग देखते हैं सरकार देखती है और उसके अपरेक्षन नहीं लेती उसको अजाद चोड़ दिया जाता है यह हमारे साथ में अन्याई नितार किया है अग्राफ के दोर में नहीं हुआ है और पर अन्याई हो रहा है बेटी सुरक्षित नहीं है अमारे बेटिया आज कालेज के अंदर जाती है तो बूलती सोचती है कि में कब घर पहुच़ूगी उसकी मा गदी की मेरी बेटी कब घर प्याएगी वह एक रहा देखती है उसका घ अब हमारे हमारे बेटी कॉलेज में गयी हमारे बेटी जो इने के गई आइढिcan अने सब referred देखतें़ दूए और जब बेटी नियानी खे जारे कि आ zijn रोधित के साथ इसको उसको अत्याचार किया गया और हो यही हें हमारी मां को लेके हमारे यह दो फील ह 우리는 हमto करने की जा रहे जो हमारे नभी पात सल्लयस ohως-sal olan- rivers के गुश्ताइगी करता है उसके खिलाब जो है तो आज हमारा जो जो पानून बने उसके उपर जो तो इससनी सजा होना चाहिए तक्रीबान दो साल की कड़िशे कड़िश सजा हो और 10 लाग रूपेस के अंदर गंड हो और दूसरे आगर से जो बलककार है या हमारी दूसरी भी मांग रहेंगी इसको डारीक पौसी होना कि सजा की सजा दी आ जाया है यह हम मांग को लेके बैटने आरेस युनानी फार्मेसी गुर्दे पित्ते में पत्री और दोबारा पत्री ना होने का किया जाता है मुकमल इलाज भादूरपुरा एक्ष रोड रब्त करे 9390-610-436 पर विजए क्या पता है उनका क्या मसला है अनके अंदर क्या राज कारा ने मुझे पता नहीं है यहां तक कि आमको जो माहिती मिली है प्रिटौ कर दिया ने कंगे प्रदे तो सवाल फोस सवाइब से हारे कर दो पानुन कि निminute शूल से और यह चाहिए करें कि इससाब और बं। पुलिस आरेश करेगी, उनको तकलीप पहुचीगी, तमाम को बताने सकते, कही को उनके अपर इफार दियाने वे कानून के इसकी मिशिकंजे में आएंगे, यह हमारा काम नहीं है, हमारा जो है, तो सभीदान ने हमको जो तरीका दिया है, उसके हिसाब से हम करना चाहिए, इम्दिया जलील साप का वुपोशन में आने का काम था, और आप क्या है, तो नभी के शाद में घुस्ताइः करने वाले कि जो है तो वहां पर उस केस में बैटा था, तो इम्दिया जलील साप में आना चाहिए था, और बड़ी शक्टी परदरशन बताना चाहिए था, जिसका कोई ऊजूद ही नहीं था लेकिन बैटा था किसके खाल राएं कुने उपान से लुए फिर आप क्यों के आए भाह ना से लुए नार गृफ जादा वहां पे अरंगाबाद की जनता इनको जादा समर्तन कर रही है, पुरी अरंगाबाद की जनता इनकी सपोर्ट में आ गई है, जब उनोंने एक वहां पे निविदन दिये, जाके जब सामने देखा तो डिविजल कमिश्यर के साम में कौन बैटा है, और पबली जादा तुम्हाँ पर आ गए और अपना राशकारन करके हो पिछ लेगे गए इंत्या जलील साब भी कर आने वाले जब मेरे पर हालाता है जब पुलिस परशासिन का दबाव आया पुलिस परशासिन ने मुझे वो तक्लीप पहुचाई जब कहाते इंत्या जलील साथ कहाते आप दरताव होता जहें कोन वाँ कों बैटा वहाय कोन निकम्मा आद्मी बैटावा है कोशा और चांड राशकार आद्मी वेटावा है वह देखते के आपो estructतर कि वहां बेटावाई गुस्टागी करने फेले के लिए बैटा था मेरे नभी शॉने लगंने लिए नाका रहा ऐक आधना जो जिसमी जो तो आज उसका कोई तो उसने हमारे नभी की शॉन में कुस्तागी करी थी तो इसलिए वहाँ पर बैटा था आप आ जाते तो पब्लीक की अंदर भी आपकी शान हो जाती पब्लीक जो तो आपको अच्छी नजर से देखती है आज पब्लीक के अंदर हुई चर्चा चड़ रहा है साथ इम्तिया जलील वहाँ पे जो तो कुछन में नहीं गाए करके हर चावरा भी अबस्तिती यह राजकारण नहीं है तो आज मेरा बोलने का मेरा मकसद है आप जो जा रहे हैं श्री महद अपना राजकारण चमकाने के लिए महाराश्ट्रे के अंदर जो है तो आप पूरे सीटा ख़ड़ा करने वाले है और पूरा सीटा करके जिए तो फिर से बीजी भी आज माराश्ट्रे में फिर से आने वाली है तो मेरी अदबन गुजारिश है इंदे जिलील सहाफ और असेशस हाफ ऐसा ना करें कि फिर भी जो तो महाराश्टिय के अंदर बीजीपी के सत्ता वापस में आ जाए मेरी हाज्योट के आप से विरिंती है और द्रका से इंद्या जिलील खाफ ऐसा मत करो कि ताके बीजीपी होर सत्ता में बैटे वही होने वाला है आप पूरे सीट खड़ा करेंगे फिर से की पड़े जंद्यागी के तुर्णे का काम करर रहा है कही तो मतर सो के अपर कंड़ियाचार कर रहा है कई मुसलमानों के अपर आप माराश्टियाचार प्र से ही आपर मारा एश्न के लिग्राश्ट के अंदर नहीं आपको जंतर मंतर के उपपर हमारी टीम पूरी जो है तो हमने पूरा निन्ने ले लिया और पूरी प्लानिंग हो गई है हमारे दो मांगें होँपे रहेंगी नभी पाओ सल्ली ले लिए अदर जो गुस्ता की हुई उसका एक बिल लाया जाए दूसरा हिंदूस्तान के अंदर हमारे बेटियों के पर हत्या चार हो रही है उसके अपर एक कानून बनाया जाए ताकि ऐसे बेशरम इंसान को डारेक ख करता हूँ हमारे साहईपकान पठान को और उउनके जजबे को अलगों को जो है तरखियों को ऊपर पहुचा लेना बंदू निकालने वाले हम सवी रानिक तरीके से कानून के डायरे के अंदर एक काम करीगे मैं जावी रह्मर रसाहिप खान पठार हमारी टीम के जितने भी लोग है हम जो है दिल्ली के अंदर देंगे जंतन मंतर के उपर जो कोशन के अंदर भैटी है हमारी मांगे यह लोग सबा, राजे सबा, राश्ट्रपती मिलके ऐसा विल पास करें जो अल्ला के नभी सल्लेला आले सल्लम की शान में घुस्ताखी करें उसो कंपन शेक्षन देना चाहिए बीस लाग रुपर जुर्माना देना चाहिए और फासी की सजा होना चाहिए ऐसा कानून पास करे और जो दुसरी मांग हमारी यह रहेंगी जो आज महिलाओ के उपर जो ए नाभाली को उपर रेब हो रहा है यह रेप के बारे में सक कानून पास करना चाहिए हुकुमत में यह सोई हुई सरकार को गंबिरता से लेना चाहिए आज जो हम कहते हमारा देश भारत महान आर हमार देश के अंदर महिलाओं शुलक्षित नहीं है महिलाओं को इसके लिए सब्सक्राइब कर गंबिरता से लेना पड़ी गाए चीज के बारे में पारलेमेंट के अंदर ऐसा कानून पास करें अगर कोई शक्स कोई महिला के साथ रेप करें तो उसका प्राविट पार्ट काट उसको गहदे के अपड़ बिटाकर पुरे महले में गुमाया जाए ताके दुसरे शक्स को देखकर दुसरे लोगों को देखकर इबरत मिले किसी आउरत के साथ जो है गलत काम ना करें रेप ना करें बस मेरा ये कहनता जाहिंद आल्ला आफिस गुर्दे और पित्ते की पत्री के मरीजों के लिए खुशखक्री आर एंड एस फार्मा पेश करते है बहतरीन इलाज डॉक्टर सादिया और डॉक्टर नसरीन की निगरानी में पत्थर दुबारा जल्दी ना होने का मिकमल इलाज नो आपरेशन नो साइड एफेक्ट खा की तफसिलात के लिए रब्त करे आर एंड एस फार्मा अपोजिट केनारा बैंक बहदुरपुरा हैदरबाद 9390610436 या 9703939436 पर कांटाक करे एरकान की दवा भी फ्री दी जा रही है हुआ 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 है